नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब लोग? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे और सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम केमिकल काइनेटिक्स को कंप्लीट कर चुके हैं, तो आज हम उससे संबंधित यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके सामने रखने जा रहे हैं, जिनको हम यहाँ पर सॉल्व भी करेंगे। और इस प्रकार के क्वेश्चन से संबंधित आपके पास और क्वेश्चन भी बन सकते हैं जो कि आप एग्जाम में देखेंगे। तो उन्हीं क्वेश्चन के ऊपर या फिर यूँ समझ लीजिए उनसे संबंधित क्वेश्चनों को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि किस प्रकार से उन क्वेश्चनों को डील किया जाएगा। तो चलिए, पहला क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस प्रकार से दे रखा है। यहाँ पर लिखा हुआ है, एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग स्थिरांक, यानी कि वेग स्थिरांक हम क्या लिखते हैं, स्मॉल के, स्मॉल के इक्वल टू यहाँ पर कितना दे रखा है, one point one five into ten की पावर माइनस थ्री, और जो यूनिट है वो है सेकंड इनवर्स में। इस अभिक्रिया में अभिकारक की पांच ग्राम मात्रा को घटकर तीन ग्राम होने में कितना समय लगेगा? तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर क्या है, अभिकारक की पांच ग्राम मात्रा को घटकर तीन ग्राम होने में कितना समय लगेगा, यानी कि इसकी जो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है वो कितनी है, वो है पांच ग्राम, यानी कि शुरुआत में ये कितना रहा होगा, पांच ग्राम। तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास आर नॉट की कॉन्सेंट्रेशन जो कि है पांच ग्राम। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर जो फाइनल कॉन्सेंट्रेशन इसकी है वो कितनी है, तो आप कहेंगे आर यानी कि रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन इक्वल टू ये हो गई तीन ग्राम। ठीक है, अब हमारे पास जो फॉर्मूला है वो हमारे पास हमें ज्ञात है कि कौन सा फॉर्मूला हम यहाँ पर देखेंगे। तो हमें यहाँ पर क्या निकालना है, हमें निकालना है समय, यानी कि टी निकालना है यहाँ पर। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, T equal to two point three zero three divided by यहाँ पर क्या आ जाएगा, स्मॉल के।
ये हो जाएगा यहाँ पर लॉग और यहाँ पर क्या हो जाएगा आर नॉट की कॉन्सेंट्रेशन, यानी कि ये हो जाएगा, फिर हो जाएगा यहाँ पर आर की कॉन्सेंट्रेशन। अब इस फॉर्मूले में आपको यहाँ पर वैल्यू पुट कर देनी है, तो वैल्यू यहाँ पर क्या हो जाएगी T equal to two point three zero three divided by K कितना है, के है यहाँ पर one point one five into ten की पावर यहाँ पर है माइनस थ्री और सेकेंड इनवर्स में है, इसको हम अभी छोड़ लेते हैं यहाँ पर। ये हो जाएगा लॉग और यहाँ पर क्या है आर नॉट की कॉन्सेंट्रेशन कितनी है फाइव ग्राम और जो हमारे पास आर की कॉन्सेंट्रेशन है वो है थ्री ग्राम। अब इसको जैसे हम कैलकुलेट करते हैं वैसे हमारे पास कैलकुलेशन के रूप में इस प्रकार से हमारे पास आएगा T equal to two point three zero three divided by one point one five into ten की पावर माइनस थ्री लॉग यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा वन पॉइंट सिक्स, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इनका यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, डिवाइड करने के बाद जो टोटल आया वो आया वन पॉइंट सिक्स, यानी कि लॉग वन पॉइंट सिक्स। अब जो हमारे पास यहाँ पर लॉग वन पॉइंट सिक्स की जो वैल्यू आती है वो कितनी आती है, तो आप कहेंगे लॉग वन पॉइंट सिक्स की वैल्यू होती है पॉइंट यहाँ पर क्या हो जाएगा टू जीरो फोर। ये यहाँ पर क्या है लॉग वन पॉइंट सिक्स की वैल्यू है। अगर मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा T equal to two into three zero three into यहाँ पर क्या हो जाएगा point two zero four divided by one point one five into ten की पावर माइनस थ्री। ये हमारा यहाँ पर हो गया। अब यहाँ पर इसको कैलकुलेट करने पर हमारे पास जो ऊपर आ रहा है वो आ रहा है यहाँ पर point four six nine eight one two divided by यहाँ पर कितना है one point one five into ten की पावर माइनस थ्री। अब इसको मैं यहाँ पर कैलकुलेट करूं तो हमारे पास यहाँ पर जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है point four zero eight five तक ही लिख लेते हैं, इंटू टेन की पावर क्या हो जाएगी यहाँ पर, यहाँ पर ये माइनस में है तो ऊपर जाके क्या हो जाएगी, यहाँ पर हो जाएगी प्लस में, और इसकी यूनिट क्या थी हमारे पास यहाँ, यहाँ पर थी सेकंड इनवर्स में, तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगी सेकंड। या फिर आप इसको कुछ इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, यहाँ पर क्या हो जाएगा इस पॉइंट को जैसे आगे लेके जाएंगे तो four point zero eight five into ten की पावर यहाँ पर कितनी हो जाएगी, यहाँ पर हो जाएगी फोर सेकेंड। तो आप कहेंगे कि इस अभिक्रिया में अभिकारक की पांच ग्राम मात्रा को घटकर तीन ग्राम होने में यहाँ पर कितना टाइम लग रहा है four point zero eight five into ten की पावर फोर सेकेंड। ये यहाँ पर निकल कर आता है इसका आंसर। अब चलिए दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दे रखा है, एक अभिक्रिया ए प्लस बी गिव्स यहाँ पर क्या बना दे रही उत्पाद के लिए वेग नियम, यानी कि जो यहाँ पर स्मॉल आर इक्वल टू क्या लिखा हुआ है स्मॉल के ए की power one by two into B की पावर टू से दिया गया है। अभिक्रिया की कोटि आपको ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर कोटि को समझना है। तो कोटि क्या होती है, व्यंजक में प्रयुक्त सांद्रताओं के घातांकों का योग क्या कहलाता है, कोटि कहलाती है। यानी कि one by two plus two जो भी यहाँ पर आएगा वो इस अभिक्रिया की कोटि हो जाएगी। तो यहाँ पर हमारे पास इस प्रकार से दे रखा है कोटि इक्वल टू यहाँ पर कितना है वन बाई टू प्लस यहाँ पर कितना हो जाएगा टू। इसको अगर मैं टोटल कर दूं ये कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा थ्री बाई टू। अगर इसका टोटल देखें तो ये आ रहा है यहाँ पर वन पॉइंट फाइव। ये यहाँ पर इस अभिक्रिया के लिए कोटि निकल कर आती है वन पॉइंट फाइव। यानी कि हमने यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर हमने जो हमारे पास ए रिएक्टेंट था इसकी पावर थी वन बाई टू और साथ में हमने क्या किया, यहाँ पर बी रिएक्टेंट की पावर थी टू, इनको हमने ऐड किया और वही हमारी क्या हो जाती है, वही हमारी हो जाती है अभिक्रिया की कोटि। इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं और इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके लिए कंफ्यूजन पैदा कर देते हैं, क्योंकि ये इजी दिखते हैं और हम इजी के चक्कर में गलत कर लेते हैं। तो आपको इस प्रकार के क्वेश्चनों को ठीक से हैंडल करना है। कई बार आपके दो नंबर में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए चर्चा करते हैं दूसरे क्वेश्चन के ऊपर, यानी कि जो अगला क्वेश्चन है उसके ऊपर चर्चा करते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपके पास कुछ इस प्रकार से दिया गया है, एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया का विशिष्ट अभिक्रिया वेग स्पेसिफिक रिएक्शन रेट जो है वो है two point three one into ten की पावर माइनस थ्री सेकेंड इनवर्स। इस अभिक्रिया की यहाँ पर क्या निकालनी है आपको, यहाँ पर निकालनी है अर्धायु। अर्धायु का मतलब समझ ही गए होंगे आप लोग, टी हाफ को यहाँ पर आपको कैलकुलेट करना है। तो हमारे पास जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है आप जानते हैं, आप जरूर जानते होंगे या फिर आपको याद जरूर होगा, तो आप अपने आप से भी करें किस प्रकार से मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। तो टी हाफ इक्वल टू क्या लिखते हैं हम, लिखते हैं point six nine three divided by यहाँ पर क्या हो जाएगा के। ये हो गई हमारी टी हाफ निकालने के लिए जो फॉर्मूला आता है। अब इसी फॉर्मूले में आपको क्या करना है, यहाँ पर वैल्यू रख देनी है। तो हमारे पास के हमें पता है क्या है, जिस, जिसको हम विशिष्ट अभिक्रिया वेग कह रहे हैं, वही हमारे पास क्या है के है। तो ये हो जाएगा यहाँ पर divided by two point three one into ten की पावर माइनस थ्री सेकेंड इनवर्स में है। इसको अगर मैं कैलकुलेट कर दूं यहाँ पर, तो कैलकुलेट करने के बाद जो हमारे पास वैल्यू आ रही है वो यहाँ पर आ रही है पॉइंट थ्री इंटू टेन की पावर क्या हो जाएगी, यहाँ पर ऊपर चली जाएगी तो ये पॉजिटिव हो जाएगी और ये हो जाएगा सेकंड। अगर मैं इस पॉइंट को यहाँ से हटाऊं तो थ्री यहाँ पर टेन की पावर कितनी हो जाएगी, टू सेकंड। ये हमारे पास यहाँ पर इसका आंसर निकल कर आता है। तो ये यहाँ पर आप कह सकते हैं कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए यहाँ पर टी हाफ की वैल्यू हमने कैलकुलेट कर दी है। इस प्रकार के ही सवाल आपको केमिकल काइनेटिक्स से पूछे जाते हैं, तो आपको इस प्रकार की प्रैक्टिस करनी है। ये वीडियो हालांकि आपको थोड़ा सा हेल्प करेगा, आपको और भी प्रैक्टिस करनी है अपनी बुक से लेकर इस प्रकार के क्वेश्चन के ऊपर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर दे रखा है, दर्शाइए कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया में निन्यानबे दशमलव नौ परसेंट अभिक्रिया पूर्ण होने में लगा समय यानी कि अर्धायु का दस गुना होता है। तो अगेन ये हमारे पास प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए आपको क्या निकालना है यहाँ पर, तो हमारे पास जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या निकालना है, इसका आर निकालना है। तो आर इक्वल टू यहाँ पर लिखा हुआ है आर नॉट की कॉन्सेंट्रेशन माइनस आर की कॉन्सेंट्रेशन। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हमारे पास जो सॉल्यूशन रहा होगा वो हंड्रेड परसेंट रहा होगा, ठीक है, ये एक एजम्पशन है, हंड्रेड परसेंट ही तो लेते हैं हम किसी भी चीज़ का। उसमें यहाँ पर माइनस नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन क्या हो जाएगा, इसमें माइनस हो जाएगा। तो हमारे पास जो यहाँ पर अमाउंट निकलती है वो कितनी निकलेगी, यहाँ पर आएगी पॉइंट वन। ये हो गई हमारी यहाँ पर आर की कॉन्सेंट्रेशन। अब यहाँ पर मैं इसको पूरे इस सूत्र में डाल दूं तो किस प्रकार से करेंगे हम, टी हमारे पास कितना है 99.9, ठीक है, इक्वल टू यहाँ पर क्या हो जाएगा 2.303 डिवाइडेड बाई यहाँ पर क्या है के है हमारे पास, तो के ये हो गया लॉग यहाँ पर हमारे पास आर नॉट का कॉन्सेंट्रेशन कितना है, तो आप कहेंगे 100, क्योंकि हमारा क्या है प्रारंभिक है ना वो, तो हमने 100% सॉल्यूशन लिया होगा, तो ये हो गया 100.1, ये हो गया हमारे पास। अब इसको अगर सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो सॉल्वेशन आता है इसका वो यहाँ पर आएगा T ninety nine point nine equal to two point three zero three divided by यहाँ पर क्या आ रहा है के। अब यहाँ पर आप देखेंगे जो हमारे पास इसका कैलकुलेशन आ रहा है वो आ रहा है थाउजेंड, ठीक है, इतना आ रहा है। तो यहाँ पर क्यों ना हम सीधे ये कर दें कि टेन की पावर हम लिख देंगे थ्री, ये हो गया हमारे पास। तो हमारे पास इस प्रकार से यहाँ पर ये सॉल्यूशन निकल कर आता है। तो जैसे ही मैं इसको यहाँ पर सॉल्यूशन करूंगा, यानी कि T ninety nine point nine equal to यहाँ पर क्या आएगा two point three zero three divided by यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा के इंटू यहाँ पर क्या आ जाएगा, सीधे मैं लिख लूंगा थ्री, ठीक है, ये यहाँ पर जो थ्री लिखा हुआ है ये आ जाएगा। अब हमारे पास जैसे यहाँ पर आगे चलेगी ये प्रोसेस, तो ये यहाँ पर कैलकुलेट होकर कितना आता है, यहाँ पर मैं लिखूंगा T ninety nine point nine equal to यहाँ पर आएगा six point nine zero nine divided by यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा के। अब जो हमारे पास यहाँ पर क्वेश्चन है वो सीधा सीधा ये कह रहा है कि अभिक्रिया पूर्ण होने में लगा समय अर्ध आयु का दस गुना होता है, यानी कि आंसर हमें पता है कि दस आने वाला है। तब आप यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हमारे पास जो फॉर्मूला होता है अर्ध आयु निकालने के लिए वो क्या होता है, टी हाफ, यहाँ पर आपका आगे क्या होता है, यहाँ पर हो जाता है point six nine three divided by K. ये हमें पता है कि ये हमारे पास फॉर्मूला होता है। अब आप यहाँ पर क्या करेंगे, इस अभिक्रिया से यहाँ पर इस वाली अभिक्रिया को भाग दे देंगे, यानी कि जो हमने ये वाली अभिक्रिया निकाली है इसको यहाँ पर किसके भाग करेंगे, इससे करेंगे। तो आप यहाँ पर कह सकते हैं समीकरण दो को समीकरण एक से भाग देने पर जो हमारे पास आंसर आएगा वो हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा ऊपर लेके चले जाता हूँ ताकि आप लोगों को क्लियरिटी बन जाए कि किस प्रकार से यहाँ पर आंसर निकाले जा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर आप क्या करेंगे, समीकरण दो को समीकरण एक से भाग देंगे तो हमारे पास फाइनल आंसर यहाँ पर निकल जाएगा।
तो यहाँ पर T ninety nine point nine divided by यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा हमारा टी हाफ, क्योंकि यही कह रहा है ना आपको भाग देना है। तो ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर one by two equal to यहाँ पर क्या आएगा टू पॉइंट, वो तो हम लिख चुके हैं पूरा कैलकुलेट करके, तो ये करेंगे नहीं, सीधे यहाँ पर इक्वेशन लिखेंगे तो ये हो जाएगा six point nine zero nine divided by यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा point six nine three into यहाँ पर क्या आएगा, कुछ भी नहीं है आगे। तो यहाँ पर जैसे ही इसको पूरा यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास जो यहाँ पर वैल्यू आ रही है वो आ रही है लगभग 9.97, जिसका अगर मैं अप्रॉक्स वैल्यू यहाँ पर देखूं तो अप्रॉक्स कितना पॉइंट फाइव के बाद उसको क्या कर देते हैं, आगे कंसिडर कर लेते हैं। तो आप कह सकते हैं यहाँ पर जो उसने ऊपर दे रखा है कि यहाँ पर अर्धायु का 10 गुना होता है, तो यहाँ पर हम प्रूफ कर चुके हैं कि ये अर्धायु का 10 गुना होता है। तो इस क्वेश्चन को भी हम यहाँ पर सॉल्व कर चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पर देखते हैं। निम्नलिखित आंकड़ों से प्रदर्शित कीजिए कि अभिक्रिया A gives B plus C प्रथम कोटि की है, और हमारे पास टेबल दे रखी है, समय दे रखा है मिनट में जीरो, ट्वेंटी, फोर्टी, उसी प्रकार से ए की सांद्रता दे रखी है यहाँ पर मोल में, जो कि है point six, point four, point two six seven. अब आप यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे टी ट्वेंटी के लिए, यानी कि जब टाइम हमारे पास क्या है ट्वेंटी मिनट है, तब हमारे पास वैल्यू किस प्रकार से है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास are not की वैल्यू कितनी आ रही है, यानी कि जो हमारे पास इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन होती है वो कितनी है यहाँ पर, तो आप कहेंगे पॉइंट सिक्स, यहीं से तो गई होगी आपके आगे पॉइंट फोर बन के, ठीक है। ये हमारी हो गई इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन। वैसे ही फाइनल कॉन्सेंट्रेशन निकालेंगे तो फाइनल कॉन्सेंट्रेशन किस प्रकार से होगी, यहाँ पर क्या आ जाएगा आर इक्वल टू जितना भी आएगा वो हमारी वैल्यू आ जाएगी। तो वैल्यू कितनी आ रही है पॉइंट फोर, तो यहाँ पर हमारे पास वैल्यू आ रही है पॉइंट फोर। तो यहाँ पर अगर मैं इसको फॉर्मूले में डाल दूं तो फॉर्मूला हमारे पास क्या है, small K equal to two point three zero three divided by यहाँ पर क्या है टी लॉग टेन, यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास are not की कॉन्सेंट्रेशन डिवाइडेड बाई यहाँ पर क्या आ जाएगी फाइनल कॉन्सेंट्रेशन, जो कि हम ऊपर देख चुके हैं, जो ये वाली है ये क्या है आर है, ठीक है, आर की कॉन्सेंट्रेशन। तो ये हो गया हमारे पास आर। अब यहाँ पर इस फॉर्मूले में मैं यहाँ पर इसकी वैल्यू डाल दूं तो हमारे पास किस प्रकार से होगा, स्मॉल के इक्वल टू two point three zero three. आप लोग भी कर सकते हैं इन क्वेश्चंस को, ठीक है, आप इंतजार मत करिए कि जब मेरा आएगा तभी आप करेंगे, ठीक है, आप भी प्रैक्टिस करते रहिए साथ में। लॉग टेन यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा are not की वैल्यू, are not की वैल्यू हमारे पास कितनी है तो ये है पॉइंट सिक्स, वैसे ही यहाँ पर आ जाएगी पॉइंट फोर। अब इसको मैं कैलकुलेट करूँ, यहाँ से मैं कर लेता हूँ, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास K equal to two point three zero three divided by यहाँ पर क्या आएगा टी, लॉग टेन यहाँ पर क्या आ जाएगा, ये पॉइंट से पॉइंट कट जाएगा तो ये हो जाएगा सिक्स फोर। अब यहाँ पर ये भी कट रहा है आपस में, three two three by two हो गया। फिर से मैं इसको काट दूं तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पर वन पॉइंट फाइव। तो यहाँ पर मैं आगे करूंगा इसी को, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा k equal to two point three zero three divided by यहाँ पर क्या आएगा टी, और यहाँ पर क्या आएगा लॉग वन पॉइंट फाइव। और लॉग वन पॉइंट फाइव की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, तो आप कहेंगे यहाँ पर होती है पॉइंट वन सेवन सिक्स। ये हमारे पास लॉग वन पॉइंट फाइव की वैल्यू होती है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया था, फॉर्मूले में टी की वैल्यू नहीं डाली है। टी हम क्या देख रहे हैं, यहाँ पर देख रहे हैं ट्वेंटी, ठीक है, टी ट्वेंटी है ना हमारे पास ट्वेंटी मिनट्स, ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर भी होगा, टी ट्वेंटी के लिए देख रहे हैं हम, तो यहाँ पर हो जाएगा फिर से ट्वेंटी, ठीक है, ये हमारे पास यहाँ पर आ गया। अब मैं यहाँ पर इसको और आगे बढ़ाऊं तो हमारे पास क्या हो जाएगा, k equal to two point three zero three into यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आ जाएगा point one seven six divided by यहाँ पर क्या होगा, हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी। अब इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है यहाँ पर पॉइंट जीरो टू जीरो। अब ये हमारे पास क्या था, ट्वेंटी मिनट में था, तो ये भी हम क्या लेंगे, अब ये ऊपर जाएगा मिनट तो क्या हो जाएगा, पर मिनट में चेंज हो जाएगा। तो ये हो गया हमारे पास पहला कैलकुलेशन जो कि हम यहाँ पर कर चुके हैं। ठीक इसी प्रकार से अब आपको क्या करना है, यहाँ पर करना है टी फोर्टी के लिए, यानी कि टाइम जब हमारे पास क्या है चालीस मिनट का है, तब हमें यहाँ पर क्या निकालनी है, यहाँ पर इसकी कैलकुलेशन निकालनी है। इसको यहाँ पर छोटा कर लेते हैं ताकि आपको और क्लियरिटी आए और दोनों आंसर एक ही पेज में आ सकें। तो यहाँ पर हम बात करेंगे जब हमारे पास टाइम क्या है फोर्टी मिनट का है, तो मैं सीधे लिखूंगा यहाँ पर टी फोर्टी के लिए हम यहाँ पर कैलकुलेट करने वाले हैं, तो ये हो जाएगा टी फोर्टी मिनट, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे जो हमारे पास इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है वो कितनी है, अगेन आप देखेंगे इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन हमारे पास दे रखी है पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो ये हमारे पास आर नॉट यहाँ पर कितना है, तो आप कहेंगे पॉइंट सिक्स। उसी प्रकार से यहाँ पर हमारे पास जो दूसरी वैल्यू है वो कितनी है, यानी कि आर है वो कितनी है, तो आप कहेंगे पॉइंट टू सिक्स सेवन। तो ये हो गया हमारे पास टू सिक्स सेवन। अब इन वैल्यूज को डायरेक्ट आप फॉर्मूले में डालेंगे तो हमारे पास जो फॉर्मूला होता है वो क्या है, k equal to two point three zero three divided by यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा टी लॉग और यहाँ पर क्या आएगा आर नॉट की कॉन्सेंट्रेशन डिवाइडेड बाय आर की कॉन्सेंट्रेशन। अब यहाँ पर सीधे हमने वैल्यू पुट की है two point three zero three divided by T कितना है हमारे पास, तो टी है फोर्टी मिनट, लॉग यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा पॉइंट सिक्स डिवाइडेड बाई यहाँ पर क्या है पॉइंट टू सिक्स सेवन। तो इसको आगे अगर कैलकुलेट किया जाए तो यहाँ पर क्या आएगा two point three zero three divided by यहाँ पर आएगा फोर्टी लॉग इसको कैलकुलेट करने पर आप देख सकते हैं यहाँ पर वैल्यू कितनी आ रही है। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर वैल्यू आ रही है 2.25, ठीक है। अब यहाँ पर 2.25 लॉग की वैल्यू कितनी आती है, तो मैं आपको कह दूं यहाँ पर वैल्यू आती है आपकी, यहाँ पर आप लिख सकते हैं 0.36, ये हमारी लॉग 2.25 की वैल्यू आती है। तो यहाँ पर इस वैल्यू को मैं अगर इसके साथ मल्टीप्लाई कर दूं तो हमारे पास कुछ इस प्रकार से आंसर आएगा। तो उससे पहले मैं इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूं ताकि एक ही पेज में आपका पूरा आंसर निकल सके, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास आंसर जो निकलेगा वो कुछ इस प्रकार से निकलेगा। इसको भी मैं यहाँ से ऊपर लेके चले जाता हूँ, ये हमारे पास जो यहाँ पर निकला है, ठीक है, ताकि आपके आंसर्स एक ही पेज में निकल सके। तो ये हो गया हमारे पास इस तरफ। अब यहाँ पर इन दोनों की यहाँ पर वैल्यू डालूंगा मैं तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो कुछ इस प्रकार से आएगा, 2.303 डिवाइडेड बाय यहाँ पर क्या आएगा 40 और इंटू कितना आएगा 0.36। अब यहाँ पर जो हमारे पास फाइनल आंसर आ रहा है वो लगभग आपको दिखेगा, यहाँ पर आ रहा है पॉइंट, ये हो गया 0 2 0 और ये हो गया यहाँ पर 7, ये हमारा यहाँ पर आंसर निकल कर आ रहा है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी वैल्यू भी यहाँ पर लगभग सेम ही आ रही है और इसकी वैल्यू भी लगभग सेम आ रही है, जिससे हमारे पास यह प्रतीत होता है कि ये अभिक्रिया क्या है, हमारी प्रथम कोटि की अभिक्रिया है। तो यहाँ पर हमें अगर के की वैल्यू सेम आती है तो हम जानेंगे कि वो हमारी क्या है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया है। तो यहाँ पर हमारे पास यही दे रखा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास दिया हुआ है अभिक्रिया two N O plus O two gives two N O two में आणविकता ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले तो आपको ये जानना है कि आणविकता होती क्या है। किसी भी प्रोडक्ट को बनाने में कितने हमारे पास यहाँ पर अणु, आयन या फिर परमाणु लगे हैं, उनका जो सम आता है, योग आता है, उसी को हम क्या कहते हैं, आणविकता कहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टू एन ओ यानी कि एन ओ की दो यूनिट यहाँ पर लगी हुई है, एन ओ प्लस एन ओ ये हमारे पास है, प्लस यहाँ पर क्या है ओ टू, ये कितने हुए तो आप कहेंगे थ्री। तो ये हमारा क्या हो गया, इसका, इसकी हो गई आणविकता थ्री। तो यहाँ पर देखा आपने किस प्रकार से आणविकता को हमने ज्ञात किया है। तो यहाँ पर जो हम केमिकल काइनेटिक्स को पढ़ रहे थे उससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे उनको हम डिस्कस कर चुके हैं। इनसे संबंधित जितने और क्वेश्चन हैं आप लोग प्रैक्टिस कीजिए और अपनी प्रैक्टिस को और ज्यादा स्ट्रांग बनाइए ताकि आप जब भी एग्जाम हॉल में बैठो तो आप पूरे आंसर को लिख कर आ जाएं। तो यहाँ पर ये चैप्टर समाप्त होता है। मिलेंगे नए चैप्टर में, तब तक के लिए जय हिंद।